My channel. आज हम पढ़ने वाले हैं मध्यप्रदेश की भू आकृतिक रचना। भू आकृतिक संरचना के बारे में पढ़ेंगे। सबसे पहले हम इसमें जानेंगे भौतिक संरचना की दृष्टि से मध्यप्रदेश को प्रमुखता तीन भागों में विभाजित किया गया है। पहला मध्य उच्च प्रदेश, दूसरा सतपुड़ा मेकल श्रेणी, तीसरा पूर्वी पठार जो कि बघेलखंड का पठार कहलाता है। सबसे पहले हम जानेंगे इसमें मध्य उच्च प्रदेश, विंध्यन स्कार्पलैंड मध्य भारत का पठार, नर्मदा सोन की घाटी, बुंदेलखंड का पठार, मालवा का पठार, ये सब मध्य उच्च प्रदेश में आते हैं। सतपुड़ा मेकल श्रेणी। दूसरा है, तीसरा है पूर्वी पठार, बघेलखंड का पठार। इस पठार का बहुत बड़ा थोड़ा भाग ही अब मध्यप्रदेश में है, अधिकतर भाग छत्तीसगढ़ में जा चुका है। इस क्षेत्र की प्रमुख नदियां हैं सोन व उसकी सहायक नदियां हैं गोपद, बनास व रिहंद, जो इस क्षेत्र का जल को उत्तर की ओर ले जाती हैं। अगला है बघेलखंड का पठार मध्यप्रदेश का पूर्व में स्थित है। सीधी, सिंगरौली, उमरिया, शहडोल आदि जिले बघेलखंड के पठार में स्थित है। बघेलखंड का पठार मेकल व विंध्य श्रेणियों क्षेत्रों को आपस में जोड़ने वाली कड़ी है। बघेलखंड का पठार मुख्यतः गोंडवाना शैलों से बना है। मध्य भारत का पठार मध्यप्रदेश के उत्तर पश्चिम में स्थित है। इसका एक बड़ा भाग राजस्थान में भी पड़ता है। प्रस्तावित बघेलखंड राज्य के जिले हैं मध्यप्रदेश से रीवा, सतना, सीधी, सिंगरौली, उमरिया, शहडोल, जयसिंह नगर, शहडोल से काट कर बनाया गया है, अनूपपुर। उत्तर प्रदेश से हैं राबर्ट्सगंज, इसको सोनभद्र से बनाया गया है, दुद्धी नगर सोनभद्र से, मर मरचड़ोरी सोनभद्र से। मालवा का पठार मध्यप्रदेश के पश्चिम में स्थित है। यह मध्य भारत के पठार के दक्षिण में पड़ता है। मालवा के पठार का निर्माण ज्वालामुखी निक्षेप से हुआ है। इस पठार में प्रमुख रूप से काली मिट्टी पाई जाती है। बुंदेलखंड का पठार मध्यप्रदेश का सबसे उत्तरी भाग है। इसका साधारण ढाल उत्तर की ओर है। यमुना नदी इसकी उत्तरी सीमा बनाती है। यह एक समतल प्राय भूमि है जिसमें बीच बीच में छोटी छोटी पहाड़ियाँ मिलती हैं जिन्हें टोर कहते हैं। सतपुड़ा मेकल श्रेणी मध्यप्रदेश का सर्वाधिक दक्षिणी भूभाग है। सिंगरौली मध्यप्रदेश का सबसे पूर्वी तथा अलीराजपुर सबसे पश्चिमी जिला है। नर्मदा सोन घाटी मध्यप्रदेश का सबसे नीचा भाग है। इसकी औसत ऊंचाई लगभग 300 मीटर है। यह पश्चिम से पूर्व तक फैली हुई एक लंबी पतली भ्रंश घाटी है।
सतपुड़ा सतपुड़ा पर्वत की सबसे ऊंची चोटी धूपगढ़ है, इसकी ऊंचाई है 1350 मीटर। सोहागपुर व सिंगरौली के कोयला क्षेत्र पूरी पठार में मिलते हैं। अमरकंटक की पहाड़ियाँ मेकल पठार में स्थित है। अमरकंटक की पहाड़ियों से नर्मदा, सोन व जोहिला नदियाँ निकलती हैं। अमरकंटक की पहाड़ियाँ बॉक्साइट के निक्षेपों की दृष्टि से अत्यंत महत्वपूर्ण है। नेक्स्ट है चंबल नदी मध्यप्रदेश की सीमा राजस्थान व उत्तर प्रदेश के साथ सीमा बनाती है।